हेलो दोस्तों, क्या एक अकाउंटेंट को जितना नोलेज वो टेली प्राइम सॉप्टवेर का या बीजी जैसे अकांटिंग सॉप्टवेर का रखता हैं, क्या उतना इन नोलेज उसको कॉंप्यो ओपी सॉप्टवेर का भी होना चाहिए? जितना काम हम quarterly या बीजी जैसे accounting software में कर सकते है business के accounting के लिए क्या उतना सारा काम अपनी compute-office software में भी कर पाएंगी तो इन सब सबस्वालों के जवाब आप लोगों के इस video में मिलेंगी क्योंकि इस type के जो questionnaire है हमने जो compute-office software की यह जो नई सिरीज बिए उसके अंदर हमें परसनली और कुछ कमेंट के दौरा भी एक्विशन मिलें विसर क्या एक अकाउंटेंट को टेली वीजी जैसे अकाउंटिंग सॉप्टवेर के साथ साथ कॉंप्यू ओपिस सॉप्टवेर का भी नोलेज होना जरूरी है या नहीं है तो नमस्कार दोस्तों म आज के वीडियो पसंद आई तो लाइक और शेयर भी जरूर कर दिना तो सबसे पहले अपने बात करते हैं ठीली वीजी जैसे अकाॉंट्वेर इन दौर डिफरेंस की है टेली software एक accounting software है जो अपने किसी भी फरकार की business की accounts के record को prepare करने के purpose से अपने टेली software का use करते हैं जिसे माली जी कोई company है उस company के अंदर अपनोंके कितना product खरीद है उसके लिए अपने क्या करते हैं परचेज वाउचर का यूज अपने करते हैं ठीक है और उस परचेज वाउचर के अंदर अपने परचेज वाउचर की इंट्री कर लेते हैं जहाँ पर अपने supplier का इन्वोईशन बर पार्टी का ने प्रोडेक्ट को select करके quantity rate वेगरा और tax को select करके उसकी entry अपने कर लेते हैं उसके बाद में product को कितना sale हुए उसके लिए अपने sale voucher का use कर लेते हैं कितनी अपने payment कर चुके हैं उसके लिए पेमेट वावउशर का use कर लेते हैं कितना पैसा हमारे पास आया है उसके अपने receptor का यूझ कर लेते हैं adjustment को i reverse voluntary करने हैं उसके लिए आपने journal voucher का use कर लेते हैं और उसके साथ साथ अगर हमने कोई goods return किया है यह हमारे पास में अगर कोई goods आया है तो इसके लिए अपने credit note, debit note voucher का भी अपने use कर लेते हैं तो इसके अलबा और बहुत सारे inventory voucher से related है, जिसे delivery note है, material in है, material outs है, कोई physical stock आपको लिखना है इसके साथ साथ अगर आपके order समंदीत को detail है, जो work की detail है, जो work out order है, परजेज order है, sale order है, payroll से समंदीत, बहुत सारे voucher है यह सारे voucher अपने company की requirement के according सब को use करते हैं और सब voucher को use करने के बाद, software हमें एक report generate करके दे देता है, अलगलग type की, भी कौन सा product आपने कितना purchase किया है, कितना आपने sale कर दिया, वो product है, जो कितना बचा हुए है, जैसे अपने stock summary पे चलते है और stock summary के बाद, आप देखोगे, मेरे पास एक product है, मौश का, और यहां मेरे को दिखा रहे है, three piece आपके पास अभी भी stock में बचे वे हैं, क्योंकि मैं यहां पर इसका closing place देख रहा हूँ, लेकिर अब मेरे को इसका देखना हो भी, total इसको product को मैंने purchase कितना किया, sale कितना किय अब इसके लिए अपने configuration यूज करते हैं, जैसे F-bar हमने यूज कर लिया, उसके बाद आपने show inward detail को yes कर देते हैं, और show good outward, यान कि inward का मतलब होगा purchase और outward का मतलब होगा sale, control यह करेंगे, तो यहां आपको total detail दिखा देखा देगा inward, यान कि आपने product को कितना purchase किया, पीस में, 5 पीस, और आपका outward यान कि sale आपने कितना कर दिया, 2 पीस, यानकि 5 पीस आपने purchase कि, 3 पीस आपने sale कर दिये, 2 पीस sale कर दिये, और आपके पास में 3 पीस का यह stock का जो बचा हुए, तो इस type की report हमें telly software त्यार करके देगा, दूसरा counting software भी same ही करेगा, इसके साथ साथ अपने profit and loss count पी जाके देखते हैं, तो यहां आपको दिखाएगा, भी आपने total 950 रुपे की purchase करिये, इसके अंदर आपने 520 रुपे का भी sale कर दिया, और 570 रुपे का अभी भी आपके पास में stock बचा हुए, तो इसके according हमें 140 रुपे का यहां पे gross profit हो रहे है, अभी तक हमने हमारा gross profit में से हमारे expenses कटाने के बाद हमें net profit भी software बता देता है, भी आपने इतनी transaction के अंदर आपको इतना profit हुआ है, उसके बाद अपने balance sheet पे चलते हैं, तो balance sheet पे जाने के बाद अपने को एक side liability side और एक side assets देखने को मिलती है, तो यहां आपको दिखाएगा भी आपकी total salary creditory यान कि आपने 997 रुपए 50 पैसे market में भी पैसे को लोग देने, और duty यान कि आपने minus 21 रुपए 50 पैसे यह आपने government से tax अभी receive करना, यनकि एक तरिके का आपका ये GST का advanced tax पढ़ा है, उसके साथ साथ आपकी asset side के अंदर देखेंगे, तो यह आपके salary debt रही यान कि यह total आपने market से भी पैसा लेना है, और ये आपके पास stock बचा रहा है, तो यनकि इस tax की report हमें accounting software दिखाता है भी आपने जितनी भी transaction करी है, क्योंकि हमारी business के अंदर क्या होता है, अपने total पूरे साल के transaction करते हैं, उसके बाद हमें report देखनी होती है, अब report के अगर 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 ग्राइब देखनी होती है, तो ये सारा का सारा खेल हमें accounting software के अंदर देखने को मिलता है, तो ये काम तो हो गया हमारा accounting software software का, जो कि एक accounting काम करेगा, उसके बाद बात आती है compute op software के, तो फिर compute op software के अंदर क्या काम होता है, और देखो compute op software एक ऐसा software है, जो एक accounting purpose से नहीं बना हुए है, जैनकि जितनी entry आपने tally software में अभी देखी, परचे sale payment, receipt credit, note, eb note की, तो वो सारी के सारी उस type की जो entry है, वो compute op software के अंदर नहीं कर पाएंगे, तो सबसे पहला आपका confusion तो यह हो गया, भी compute op software है, वो एक accounting software नहीं है, तो फिर compute software है क्या, तो compute op software है हो गया, भी इसके अंदर आप देख सकते हैं, भी अलग-लग type के आपको software दिखाई दे रहे है, compute op is main हो गया, और यहां पर यह इसके जै अब माली जी आपने GST की रिपोर्ट त्यार कर ली, अपने accounting software से, तो अब बहुत सारे, ऐसे भी मला बिजनेस में नहीं होते हैं, जो अपने GST रिपोर्ट से हैं, वो खुद फाइल नहीं करते, इंकम टेक्स की रिपोर्ट खुद फाइल नहीं करते, वो अनोंने अपना को CA या tax professional hire किया होता है, तो वो अपना accounting software के अंदर जितनी भी transaction करिये, जितनी रिपोर्ट त्यार होगी, वो सारा का सारा data CA की office में बेज देते हैं, फिर वहाँ से CA office आपकी books को चेक करते हैं, और उसके बाद में compute office software का वो use करते हैं, अब compute software का use कैसे करते हैं, माली जी अब हम अब हमें इसको करना क्या होता है, अब हमें इसको करना क्या होता है, आपने इसको Excel के अंदर export कर लेते हैं, अब Excel में export कैसे करते हैं, इसके उपर हमने already separate video बनाया हुए, इसके लिए में time waste करने की जुरूरत नहीं है, आप उस वीडियो को भी देख सकते हो, अपने क्या करेंग, जो हमारी Excel file export होगी, Excel file आए JSON file आप करते हो, तो उस file को आप CA के office में send करते हो तो आप CA office क्या करेंगा, GST की report करने के लिए GST software का use करेंगा, TDS के लिए TDS करेंगा, income tax की return file करने के लिए income tax software का use होता है, जैसे माली जी GST software का use करने, तो जैसे अपने GST software का use करेंगा, तो बहुत सारी parties उसके यहाँ पे aid होती है, यह आपको मैं demo purpose से दिखा रहूं, माली आपकी यह company है, तो इसको double click करके select किया, और उसके बाद में आपने जो reports, जो file आपने बेजी है, आपकी GST R1 की report को, तो वहाँ क्या होगा, इसके अंदर import करवा देगे, अब यहाँ compute software का का क्या गया, यहाँ काम आगे जो record आपने बेजा है, जो आपने Excel file बेजी है GST R1 की उस GST R1 के record को online upload करने के purpose से compute GST software का यूज हो रहा है यहाँ पर, टेली software ने क्या किया, accounting prepare करी और उसके बाद में report generated करके त्यार कर दी भी आपकी B2B के इतने invoice है, B2C के invoice इतने, आपने credit note issue की है, इतने आपने debit note issue की है, यह आपकी HSNW समरी है, इतने आपने document issue की है, पूरे म report बेती, इस report को government के पास में online portal पर upload करने है, अब इसा नहीं है, भी compute office ही कर साथा है, इसके अलब और बहुत सारे software है, आप directly टेली से भी upload कर सकते हो, लेकिन अब compute office software है, यह software आपके data को विल्कुल carefully upload करता है, इसके अंदर किसी भी type की error है मान लेजिए, अब जैसे software है, आप यह compute office software भी बताएगा भी आपका यह जो जिस्टी नंबर है, यह active है, यह directive हो चुके है, यह आपने जिस्टी नंबर गलत लाल रख है, तो यह compute office software जब return online upload करेगा, तो इस type की error को चेक करता है, उसके बाद में जब अपने जिस्टीर 1 को फाइल कर दिया, उसके बाद में जि आपने कोई sale voucher के अंदर को changing कर दी, या कोई गलती से sale voucher को add हो गया, या को delete हो गया, तो जैसी बात आप हमारा जिस्टीर 1 और जिस्टीर 3B के data के अंदर difference आएगा, तो जब भी जिस्टीर 3B की report यहाँ पर आपने compute office software के अंदर upload करेंगे, तो वहाँ पर भी आपका यह software आ हो सकता है, टेक्स के amount के अंदर difference हो सकता है, तो वह हमें यहाँ पर भी error देगा, तो कहने मलब compute office software है, यह आपकी error भरी जो हमारी reports है, उन reports को upload करने के purpose है, अपने compute GST software का use करते हैं, इसके अंदर आपका पूरा records maintain रहते हैं, वह आपकी last year June month के अंदर क्या से रती, इसके अं आपकी reports को बिल्कुल okay रखने के purpose से, आपकी hurt क्योंकि इसका काम होता है, online data को synchronize करते रहना, यह आपके books में अभी present time में क्या record आ रहा है, और आपी तक आपने online upload क्या कर दिया, difference कहा है, difference आने की वज़य क्या है, आपने कोई गलती से पार्टी डिलीड कर दिया, इस आपकी जो error है, आपका यह computer software है, जो हमेसा check करता है, यह online synchronize करता रहता आपके record को, तो आयो हो कि आप इस बात को अच्छी ते कैसे समझ रहे होगी, पि computer software का use है, यह हमी online report purpose करने से, करने के purpose से software का use होता है, और यह computer software आपको हर जगे नहीं मिलेगा, हर company में नहीं मिलेगा, हर shop पे नहीं मिलेगा, लेकिन accounting software आपको हर shop पे हर company के अंदर मिलेगा, क्योंकि वहाँ पर accounting करने के लिए जुरूरत इनके पड़ेगी, लेकिन computer software एक report करने के purpose से use किया जाता है, तो अब use कोन करता है, जहाँ पर आप लोगों ने, कोई भी अपना tax professional या CE, जहाँ भी आप रिकोर्ड को send करते हो, online को return बेजने के लिए, तो वो लोग use करेंगी, तो हर business के अंदर आपको ये computer software है जो नहीं मिलता, हाँ, अगर कोई accountant computer software को सीखता है, तो उसको सबसे बड़ा benefit ये मिलता है, तो क्योंकि अगर वो, इसकी job, अगर कोई CA के office में लगती है, या कहीं और लगती है, जहाँ पर tax की return वगरा file करी जाती है, income tax की GST की, तो वहाँ पर उसको benefit ये मिलेगा, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा software वहीं use होता है, तो वहाँ पर उसको कोई दिकत नहीं है, कि जब उनके पास किसी client का data आजाएगा, तो उस data को import करके, असानी से वो return है, जो upload कर सकते हैं, लेकिन आपको इतना tension लेने की भी जरूरत नहीं है, भी है कि हर एक accountant को CompuOp software का knowledge होना जरूरी ही जरूरी है, लेकिन उससे पहले, उस accountant को accounting और accounting software का practical knowledge होना बहुत जरूरी है, उसके बाद आप CompuOp software आपके लिए एक optional है, आप चाहो तो इसको शेक भी सकते हो, ठी इतना mandatory नहीं है, जितना आप सोच रहे हो, लेकिन accounting और accounting software का knowledge आपके लिए mandatory है, अगर आप एक perfect और professional accountant बनना चाहते हो तो, फिर भी अगर आपके कोई query भरस्ती है, वे CompuOp software और accounting software में क्या difference है, शेकना कहां से सेकें, तो आप definitely comment कर सकते हैं, अब next video के अंदर इसका जरूर आ आप सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि आगे भी आप लोगों को इस टाइब के नहीं नहीं वीडियो मिलती रहेगी